Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. कैसे हैं आप लोग? होपफुली अच्छे होंगे। तो आज जो है हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट कवर करेंगे, वो है pardoning powers of the president. ठीक है, देखिए इस टॉपिक को हमने इसलिए चूज़ किया है क्योंकि प्रेसिडेंट आपका जानते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप कोई भी एग्जाम ले लें, स्टेट पीसीएस हो, UPSC हो, EPFO हो या भी इवन आरबीआई हो, अगर किसी में भी अगर, अ, POLITY से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है तो उसमें प्रेसिडेंट का क्वेश्चन ज़रूर आता है। अब प्रेसिडेंट में जो है जो सबसे कंफ्यूजिंग पार्ट है वो आप कह सकते हैं one of the confusing part है वो Pardoning powers है, क्योंकि इसमें जो है टर्म्स होते हैं जैसे कम्यूट क्या होता है, रेस्पाइट क्या होता है, रेमिट क्या होता है। तो इस तरह की चीज़ों को हम लोग समझेंगे। आप आज जो है हम लोग इन चीज़ों को समझेंगे और फिर जो है इनको देखेंगे। तो इसके बाद क्या होगा, इस वीडियो के बाद आपको जो है रटना नहीं पड़ेगा कि कम्यूटेशन किसको कहते हैं या आपका रेमिशन किसको कहते हैं, रेस्पाइट किसको कहते हैं। ठीक है, तो हम लोग पूरे कंसेप्ट्स के साथ देखेंगे कि आपको दोबारा इसको रटना ना पड़े और इस वीडियो के बाद आपको इस टॉपिक पे एटलीस्ट कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, अब रिसेंट एक इवेंट हुआ था अभी, अ, मार्च और अप्रैल के समय जो है, आप जानते हैं शबनम अमरोहा केस जो बहुत फेमस है, जिसमें इन्होंने एक मास किलिंग किया था सेवन मेंबर्स के, इन लोगों के फैमिली का। तो इनका क्या है कि इन्होंने सारा लीगल चैनल्स जो है अपना लिया और वहाँ से उनको जो है नहीं मिला कोई राहत। तो फिर इनके बेटे जो है ट्वेल्व ईयर ओल्ड सन जो थे शबनम के, उन्होंने जो है अपील किया कि आप जो है मेरी मतलब प्रेसिडेंट ramnathkovind को कि वो जो है वो फॉरगिव कर दे। एक तरह से मतलब समझ ले कि उनको उनसे जो है गुहार लगाई कि अब जो है सारे लीगल चैनल्स जो है वो एग्जॉस्ट हो चुके हैं, तो अब जो है आप क्लीमेंसी प्रोवाइड करें। क्लीमेंसी बेसिकली वही जो पार्डनिंग पावर होता है प्रेसिडेंट, उसको कहते हैं। अब देखिए इसको हम लोग यहाँ पर देखेंगे, कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं, जैसे पार्डन, पार्डनिंग पावर इसको ओवरऑल बोल देते हैं, लेकिन उसमें एक वर्ड अलग से पार्डन है। पार्डन का मतलब क्या होता है उसको हम लोग देखेंगे। रिप्रीव्स का क्या हुआ उसको देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि, कि कौन सा आर्टिकल के अंदर जो है प्रेसिडेंट को ये पावर मिलता है। तो क्लीमेंसी पावर जो प्रेसिडेंट को मिलता है वो मिलता है अंडर आर्टिकल 72। और ये आर्टिकल का अगर हम सेइंग्स देखें तो ये कहता है कि the president shall have the power to grant pardons. देखिए यहाँ पे पार्डन्स पहले कोई एक टर्म है, इसको हम लोग समझेंगे पार्डन्स क्या होता है। रिप्रीव्स, रेस्पाइट्स और रेमिशन ऑफ पनिशमेंट और टू सस्पेंड, रिमिट और commute the sentence of any person convicted of any offence. ठीक है, ये तो है वर्डिंग्स आपका कॉन्स्टिट्यूशन का। अब यहाँ पर जैसे पार्डन्स, रिप्रीव, रेस्पाइट, रेमिशन है, ये क्या है और इसको हम लोग एक एक करके देखेंगे और हम लोग देखेंगे कि इसके जो है एक दूसरे से दोनों जो है दो टर्म्स जो है वो डिफर कैसे करते हैं। ऐसे तो सबको लगता है कि सारा पा-, पावर जो है वो पार्डनिंग पावर है, लेकिन इसमें हर वर्ड का जो है वो डिफरेंट मीनिंग है। चलिए हम लोग एक एक करके देखते हैं। अब लोगों को कन्फ्यूजन होता है, हमने देखा जस्ट पार्डन होता है, कम्यूट होता है, रेमिशन होता है, रिस्पाइट होता है और रिप्रीव होता है। ये फाइव जो आप कह सकते हैं एक तरह से जो पार्डनिंग पावर्स है, इसको हम लोग एक एक करके देखेंगे और आपका कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए क्या होता है कि आप किसी भी आप जाते हैं कोर्ट ऑफ लॉ में, तो वहाँ पर कोई भी एक जैसे हुआ पेशी हुआ किसी का, तो सबसे पहले क्या होता है कि आपका जो भी मुजरिम है, जो भी वहाँ पर जो गया है, उसके पहले उस पर चार्जेस लगते हैं, ठीक है, कि आप पे जो है इस, इस सेक्शन पे चार्जेस लगा है और ये हुआ है। उसके बाद होता क्या है कि जब आपके पे चार्जेस लग जाते हैं तो फिर आपका जो है, अगर आप प्रूव हो जाते हैं गिल्टी, ठीक है, अगर आप गिल्टी प्रूव हो जाते हैं जो भी चार्जेस आपका लगा, तो आप बेसिकली आप कन्विक्ट हो जाते हैं, आपका कन्विक्शन जो है वो प्रूव हो चुका है वहाँ पर, ठीक है। अब आपका जब कन्विक्शन या जब आप गिल्टी प्रूव हो गए हैं तो फिर आपका क्या होता है कि फिर आपका होता है सेंटेंस। अब आपको जैसे आपने आप, आपका ये हो गया, आपका हो गया कि आप जो है गिल्टी हैं, आपके आपका जो चार्जेस है, आपका कन्विक्शन प्रूव हो चुका है वहाँ पे, फिर आपको जो है वहाँ पर जुडिशरी जो है वो आपको सेंटेंस सुनाती है, ठीक है। और इसमें सेंटेंस में क्या, सेंटेंस का भी देखिए दो, अगर आप हम लोग सेंटेंस को अगर आ, मापना चाहें तो दो तरीका होता है। एक तो होता है नेचर ऑफ सेंटेंस, कि सेंटेंस क्या है, क्या मिला है उनको, डेथ पेनल्टी मिला है उनको, लाइफ इम्प्रिजनमेंट मिला है, या फिर उनको मतलब विगरस इम्प्रिजनमेंट मिला है, ठीक है। उसके बाद होता है मैग्नीट्यूड ऑफ सेंटेंस। अगर जैसे डेथ पेनल्टी हो गया वो तो ठीक है, लेकिन अगर बाकी कोई इम्प्रिजन मिला है तो कितने साल के लिए मिला है, आजीवन कारावास जो आप सुनते होंगे, या फिर for some for certain time जो है इम्प्रिजनमेंट हुआ है, तो उसको बोलते हैं मैग्नीट्यूड। अब आपको दो चीज़ का ध्यान रखना है सेंटेंस में, कोई भी सेंटेंस जब जुडिशरी सुनाती है तो उसमें दो चीज़ होता है, एक नेचर, दूसरा मैग्नीट्यूड, ठीक है। इन दोनों चीज़ को अगर आप समझ जाएंगे तो आपको जो है रिप्रीव, रिमिशन, कमीशन, जो कमिट जो है जितना भी कम्यूटेशन है इसमें आपको भी कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला जो हमने देखा था उसमें पार्डन था, तो क्लीमेंसी पावर अगर पूरा ओवरऑल प्रेसिडेंट के क्लीमेंसी पावर को बोले तो उसमें फर्स्ट जो था वो था पार्डन, ठीक है। पार्डन का मतलब क्या होता है, इट रिमूव्स, यहां पर देखिए, it removes both the sentence and the conviction and completely absolves the convict. मतलब ये हुआ, अभी हमने जस्ट देखा सेंटेंस में, देखिए जब भी आप कन्विक्ट प्रूव हो गए, ठीक है, आपका कन्विक्शन हो गया प्रूफ कि आप गिल्टी हैं, उसके बाद सेंटेंस सुनाया जाता है। लेकिन प्रेसिडेंट चाहे, प्रेसिडेंट के पास ये पावर है, pardoning पावर, इसको, इसको बोलते हैं पार्डन करना, मतलब आपको एक टोटली फ्री सिटीजन वो बना देंगे, मतलब आपका कन्विक्शन भी खत्म हो गया और आप पे जो सेंटेंस जो जुडिशरी ने सुनाया था वो भी खत्म हो गया। मतलब जैसे अगर आपको आजीवन कारावास मिला था, डेथ पेनल्टी मिला था, कुछ भी मिला था, वो उससे आपको पूरे चार्जेस से फ्री करा दिया गया और सेंटेंस से भी फ्री करा दिया गया और कन्विक्शन से भी फ्री करा दिया गया कि आप जो है कन्विक्टेड अब नहीं हैं। तो बेसिकली ये हुआ कि एक तरह से पूरी तरह से आप फ्री हो गए हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं पार्डन। मतलब अगर हम लोग पूरा Pardoning पावर ऑफ प्रेसिडेंट में बोलें तो फर्स्ट आपका होता है पार्डन। पार्डन बेसिकली हुआ आपका सारे सेंटेंस और कन्विक्शन को खत्म कर देना, ठीक है। उसके बाद आते हैं देखिए, अब होता है कम्यूटेशन। कम्यूटेशन क्या होता है, इट डिनोट्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ वर्ड्स को ध्यान से देखिए, It denotes the change of nature of sentence. अब हमने जस्ट देखा था, हमने देखा था क्या कन्विक्शन, कन्विक्शन के बाद हमने क्या देखा था सेंटेंस, सेंटेंस में हम लोग क्या देखा था नेचर। नेचर में क्या होता था कि आपका डेथ पेनल्टी है, आपका विगरस इंप्रिजनमेंट है, लाइफ जो भी है आपका डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेंटेंसेज होता है, तो वो होता है नेचर। अब यहाँ पर क्या है, जब कम्यूटेशन क्या होता है, प्रेसिडेंट को ये भी पावर है कि ये नेचर जो है वो सेंटेंस का चेंज कर दें, मतलब नेचर चेंज हो जाए। अगर डेथ पेनल्टी है तो उसको कर दे रिगोरस इंप्रिजनमेंट, अगर रिगरस इंप्रिजनमेंट है तो उसको कर दे सिंपल इंप्रिजनमेंट। तो यहाँ पर जब भी नेचर, नेचर यहाँ पर ध्यान रखिए मैग्नीट्यूड नहीं चेंज कर रहा है। यहाँ पर हमने जब भी देखा है दो चीज़ देखा है सेंटेंस में, नेचर और दूसरा मैग्नीट्यूड। तो जब आपका नेचर चेंज होगा तो वो हो जाएगा आपका कम्यूटेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे डेथ पेनल्टी से हो गया लाइफ इंप्रिजनमेंट, ठीक है। तो आपका क्लियर हुआ। पहले पार्डन, पार्डन में क्या हुआ, आपका सेंटेंस एंड कन्विक्शन दोनों हटा दिया गया, आप फ्री सिटीजन बन गए हैं। दूसरा क्या है, कम्यूटेशन में आपका नेचर चेंज कर दिया गया कि चलिए कि आपको डेथ पेनल्टी था तो अब आपको हमको लोग रिगरस कर देते हैं, या रिगरस था तो उसको सेल्फ कर, मतलब सिंपल कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया नेचर जो है आपका चेंज कर दिया गया। उसके बाद आता है रेमिशन। अब यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर it implies reducing the magnitude और पीरियड ऑफ सेंटेंस, ठीक है। जैसे हमने देखा, जब हमारा वो स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर ये सबसे इसको आपको हमेशा ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर सेंटेंस का क्या है, मैग्नीट्यूड। यहाँ पर जैसे था कि अगर लाइफ इंप्रिजनमेंट, ठीक है, या सात साल के लिए जितना भी था, तो ये जो था बेसिकली ये था मैग्नीट्यूड, ठीक है। अब जब आपका मैग्नीट्यूड चेंज कर दिया जाए आपके कुछ कुछ ही किसी भी सेंटेंस का, तो उसको हम लोग बोलते हैं रेमिशन, ठीक है। तो जल्दी से बताइए कम्यूटेशन क्या था। कम्यूटेशन आपका था कि आपका nature change of nature of sentence, मतलब कि नेचर ही बदल दें हम लोग, कि कैसा कैसा आपको जो सजा मिला है उसका हम लोग नेचर ही बदल दें। दूसरा क्या है, हम लोग मैग्नीट्यूड बदल दें, तो उसको बोलेंगे रेमिशन, ठीक है। और यहाँ पर ध्यान रखिए, यहाँ पर चेंज ऑफ नेचर बिल्कुल नहीं होता है, यहाँ पर नेचर जो है वो चेंज वैसा ही रहेगा। अगर रिगरस इंप्रिजनमेंट है, जैसे रिगरस इंप्रिजनमेंट है दो साल के लिए, तो उसको कर दिया जाएगा rigorous imprisonment for one year, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ वन ईयर है या टू ईयर, सिर्फ टू ईयर से दो से वन ईयर किया गया है, यानी यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड चेंज किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है रेस्पाइट, ठीक है, रेस्पाइट। अब आपको क्या करना है, इसको समझने का थोड़ा सा आपको यहाँ मतलब हो सकता है कि इसमें कंफ्यूजन हो अगर, लेकिन आपको कम्यूटेशन और रेमिशन यहाँ तक क्लियर है तो आपको रेस्पाइट भी समझ में आ जाएगा। आप देखिए होता क्या है कि आप कभी भी, कभी कभी होता है क्या कि जो भी कन्विक्ट होते हैं, ठीक है, जिन पे चार्जेस प्लेस किया जाता है, जिनका सेंटेंस सुना जाता है, तो उनका कभी-कभी कुछ फिजिकल डिसेबिलिटी होता है, ठीक है। वो किसी फॉर्म में हो सकता है, वो प्रेगनेंसी हो सकता है, अगर वुमेन ऑफेंडर है तो उनके इसमें जो है आपका प्रेगनेंसी हो सकता है। जब भी मतलब कि मतलब जब उनको सुनाया जा रहा है वो सज़ा, तो उस समय जो है उनका प्रेगनेंसी हो गया, तो उस वजह से जो उनको नेचर अवार्ड किया गया था, उनको जो नेचर अवार्ड किया गया था उनके सेंटेंस का, वो उनके फिजिकल आप डिसेबिलिटी से जो है आप देख सकते हैं कि उनसे उनको प्रॉब्लम होगा, उनको मतलब एक तरह से उनका जो भी उनको सज़ा मिल रहा है उससे ज़्यादा सज़ा मिलेगा जस्ट क्योंकि वो जो है फिजिकली डिसेबल है। तो उस केस में क्या होता है, टेम्पोररीली जो है आपका नेचर चेंज कर दिया जाता है। मतलब कि टेम्पररी अगर आपका जैसे अगर आपका रिगरस है तो उसको सिंपल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह का जब टेम्पररी चेंज ऑफ नेचर होता है, टेम्पररी चेंज ऑफ नेचर, यहाँ पर ध्यान रखिए टेम्पोररी अगर हम जो है चेंज ऑफ नेचर किए due to some physical disability, यहाँ पर देखिए नेचर हम लोग चेंज कहाँ पे कर रहे थे, कम्यूटेशन। तो कम्यूटेशन को अगर हम लोग एक तरह से करें टेम्पररी नेचर का जब हो तो उसको हम लोग रेस्पाइट बोलेंगे। अब आप समझे, जब किसी भी चीज़न फिजिकल डिसेबिलिटी या किसी की वजह से भी जो है आपको टेम्परली चेंज करना पड़ा नेचर, जैसे हमने कहा कि अगर आपका विगरस है तो उसको सिंपल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो उस चीज़ को करने के लिए जो है अगर उसको हम लोग टेम्पररी पीरियड के लिए कहते हैं किसी रीज़न की वजह से, और जब वो रीज़न खत्म हो जाएगा तो फिर जो है आपका जो नेचर है वो सामान्य हो जाएगा, जो कि नॉर्मल जो सेंटेंस था आपका वही चलेगा। तो इस तरह की चीज़ को बोलते हैं रेस्पाइट, ठीक है। रेस्पाइट मतलब, रेस्पाइट का ऐसे भी मतलब आपका होता है कि जो टेम्पोरली आपको थोड़ा सा जो है राहत दिया गया है ड्यू टू सम रीजन। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया, आपका पहला था क्या, कम्यूटेशन, दूसरा था रेमिशन, तीसरा था रेस्पाइट। अब हम लोग आगे देखते हैं रिप्रीव, ठीक है। यहाँ तक अब आपको यहाँ तक हमको लगता है कि कोई आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, starting with pardon, commutation, respite. अब हम लोग जो देख रहे हैं वो देख रहे हैं रिप्रीव, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर होता क्या है कि जैसे आप आ, सारे लीगल चैनल्स एग्जॉस्ट हो गए, उनका कुछ सेंटेंस है, तो अब क्या होता है कि ये एक नॉर्मल रिप्रीव का मतलब क्या हुआ कि नॉर्मल स्टे डाल देना, मतलब आप पे जो भी सेंटेंस मिला है आपको उसके उस पर एक तरह से रोक लगा देना कि आपको टाइम मिलता है, आप इसी टाइम में जो है पार्डन और कम्यूटेशन सीख कर लीजिए प्रेसिडेंट से। इसका मतलब क्या हुआ कि ये प्रेसिडेंट ही प्रोवाइड करते हैं आपको कि आपका जो एग्जीक्यूशन है, जनरली डेथ डेथ पेनल्टी में दिया जाता है ये, अब आपको डेथ पेनल्टी दे दिया गया है और आपका जो है मान लीजिए कि आपको फांसी कल परसों ही या अगले वीक लगने वाला है, तो ऑब्वियसली आपके पास टाइम नहीं बचता है कि आप जो है ये सब एग्जॉस्ट कर पाएँ जो भी आपका जो आपको मिला हुआ है क्लीमेंसी के अंदर गवर्नमेंट मतलब प्रेसिडेंट के द्वारा। तो उस चीज़ को आप उसको उसको जो है आप एग्जॉस्ट कर पाएँ इस अपॉर्चुनिटी को, इसके लिए जो है प्रेसिडेंट आपको एक स्टे डाल देता है आपके जो भी एग्जीक्यूशन आप आपका जनरली डेथ पेनल्टी पे एक स्टे डाल देगा कि चलिए अभी आपका डेथ पेनल्टी नहीं होगा तुरंत, आप जो है तब तब तक प्रेसिडेंट से गुहार लगा सकते हैं कि हमारा सेंटेंस जो है उसको कम्यूट कर दें या फिर और कोई नेचर ऑफ चेंज करना है तो वो कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर रिप्रीव भी पता चल गया। तो चलिए हम लोग एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, अब आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले पार्डन, पार्डन मतलब पूरी तरह से फ्री हो जाना आपको, सेंटेंस कन्विक्शन खत्म। उसके बाद कम्यूटेशन क्या हुआ, चेंज ऑफ नेचर, नेचर जो है आपने चेंज कर दिया सेंटेंस का, डेथ से लाइफ इंप्रिजनमेंट कर दिया, रिगरस इंप्रिजनमेंट है तो उससे सिंपल इंप्रिजनमेंट कर दिया, तो इसको कहते हैं नेचर चेंज करना। उसके बाद होता है रेमिशन। रेमिशन का मतलब क्या होता है, मैग्नीट्यूड चेंज कर देना कि एक दो साल है तो एक साल कर दिया गया, लेकिन नेचर में कोई भी चेंज नहीं आएगा। रेस्पाइट क्या हुआ, टेम्पररी चेंज करना नेचर को due to some physical disability, ठीक है, जिसकी वजह से जो है कैदी का जो भी सेंटेंस है वो उसको उनको ज़्यादा लगेगा, तो इसलिए उसको करते हैं हम लोग टेम्पररी चेंज कर देते हैं नेचर को। उसके बाद आता है रिप्रीव। रिप्रीव मतलब क्या हुआ, रुक जाओ, स्टे।
मतलब प्रेसिडेंट ने बोल दिया कि रुक जाते हैं हम लोग, आपको जो जो भी अपॉर्चुनिटी मिला है अंडर आर्टिकल 72 आप उसको एग्जॉस्ट करें और जो है आप अपना मतलब जो भी आपको पार्डन सीक करना है या कम्यूटेशन सीक करना है वो आप कर सकते हैं प्रेसिडेंट से। ठीक है, तो ये पांचों थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट थे। अब हम लोग देखते हैं कि इसमें डिफरेंस क्या है। देखिए अब हम लोग जब गवर्नर का भी ऑलमोस्ट सेम होता है pardoning powers, लेकिन क्या क्या डिफरेंस होता है विथ रिस्पेक्ट टू गवर्नर मतलब प्रेसिडेंट, उसको हम लोग यहीं पर देख लेते हैं क्योंकि इससे भी आपका कुछ कुछ क्वेश्चंस बनता है। देखिए अब pardoning power of the president जिसको बोला जाता है, इसको इसको वाइडर माना जाता है गवर्नर से। ठीक है, क्यों देखते हैं। देखिए आर्टिकल 161 के अंदर जो है आपका प्रेसिडेंट को पावर मिलता है कि जो हमारे यहाँ जो आर्मी कोर्ट्स होते हैं उसमें जो कोर्ट मार्शल होते हैं, ठीक है, उसमें जो डिसीजंस होते हैं उसको भी आप पार्डन कर सकते हैं, प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट पार्डन कर सकते हैं, लेकिन ये पावर जो है वो गवर्नर को नहीं मिलता है। तो जो जो डिफरेंस है प्रेसिडेंट और गवर्नर में वो हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर कि कोर्ट मार्शल के द्वारा जो भी अगर कोई डिसीजन होता है तो उसमें pardoning पावर जो होता है सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट को होता है। ठीक है, उसके बाद दूसरा देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि president can grant pardon in all cases where the sentences given is sentence of death. मतलब जब भी आपको डेथ पेनल्टी दिया गया है, चाहे वो स्टेट लॉ के अंदर दिया हुआ हो, ठीक है, या यूनियन लॉ के अंदर दिया हुआ हो, दोनों केस में अगर आपका पेनल्टी जो है वो डेथ पेनल्टी है तो उस केस में जो पार्डन पावर होगा वो आपका प्रेसिडेंट के पास होगा। ये पावर जो है गवर्नर को नहीं मिलता है। तो गवर्नर को क्या डिफरेंस है दो प्रेसिडेंट से कि एक तो कि वो कोर्ट मार्शल के केस में जो है पार्डन नहीं कर सकते हैं, दूसरा क्या है प्रेसिडेंट जो है आपका उसको जो है डेथ पेनल्टी में सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट ही पार्डन प्रोवाइड कर सकते हैं, गवर्नर नहीं। तो ये दो मेजर डिफरेंस है। बाकी जो pardoning powers है वो प्रेसिडेंट और गवर्नर का ऑलमोस्ट सेम है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर क्या है, जो प्रेसिडेंट अंडर आर्टिकल 72 जो एक्सरसाइज करते हैं पावर, तो इसको बहुत लोग समझते हैं। जैसे यूएसए में क्या होता है कि प्रेसिडेंट जो होते हैं वहाँ पर क्योंकि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट नहीं है, वहाँ प्रेसिडेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, तो वहाँ पर जो भी आपका क्लीमेंसी प्रोवाइड किया जाता है वो प्रेसिडेंट का डिस्क्रिशनरी पावर होता है। ठीक है, लेकिन यहाँ इन केस ऑफ इंडिया हम लोग जानते हैं क्या हमारे यहाँ हमारे यहाँ जो भी होता है aid and advice of council of ministers पे होता है। तो इसी कारण लोगों को लगता है कि जो प्रेसिडेंट पार्डन कर रहे हैं तो वो उनका उनके मन पे डिपेंड करता है। नहीं, यहाँ पर भी जो है वो जो जो भी जिसको भी पार्डन करेंगे उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से कंसल्ट करेंगे और उनका जो डिसीजन होगा वही प्रेसिडेंट का डिसीजन होगा। तो यहाँ पर इस चीज़ को आप कंफ्यूज नहीं करें कि प्रेसिडेंट का ये डिस्क्रिशनरी पावर है, ये डिस्क्रिशनरी पावर नहीं है, this is done on the aid and advice of council of ministers. ठीक है, और यहाँ पर पहले क्या है देखिए, अब इसमें जो है आर्टिकल सेवन ये तो था ही क्लीमेंसी का पावर, लेकिन इसमें क्या था कि इसमें कुछ जुडिशियल रिव्यू का जो है प्रावधान नहीं दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में। लेकिन आपका जो है सुप्रीम कोर्ट ने एपुरु सुधाकर केस में जो है एक स्मॉल विंडो जो था वो जुडिशियल रिव्यू का दिया था कि उन्होंने कहा था कि जो क्लीमेंसी जो भी मतलब क्लीमेंसी पावर दिया गया है प्रेसिडेंट को, उसको भी जो है आपका जुडिशियल रिव्यू किया जाता है on the basis of arbitrariness. ऐसा नहीं है कि किसी को भी प्रोवाइड कर दिया गया है, तो उस केस में जो है इस पर जुडिशियल रिव्यू भी बैठाया जा सकता है। तो ऐसा नहीं है कि it is free from judicial review, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में जो है इसको नहीं दिया गया है कि कहीं पर इसका जुडिशियल रिव्यू किया जाएगा। लेकिन ईपू जो ईपुरु सुधाकर केस में था इसको जो है एससी ने क्लियर किया कि नहीं, इसको भी आर्बिट्रेरीनेस पर जो है इस पर जुडिशियल रिव्यू बैठाया जा सकता है। ठीक है, तो एक छोटा सा आर्टिकल, ये एक छोटा सा आर्टिकल का ये छोटा सा लेक्चर था जिसमें आपका pardoning पावर प्रेसिडेंट का कवर कर लिया गया। अब आपको कहीं पर भी अगर रेमिशन रेस्पाइट या इस तरह का टर्म्स आता है और आपसे सिंगल ही पूछा जाएगा कि बताइए रेमिशन क्या होता है, रिप्रीव क्या होता है, रेस्पाइट क्या होता है, तो आपको अब जो है कन्फ्यूजन नहीं होगा। अगर होगा तो आप इस वीडियो को जो है टू एक्स पे करके फिर से रिवाइज कर सकते हैं, आपका ये वाला पार्ट जो है वो अच्छे से कवर हो जाएगा। ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं किसी ऐसे ही लेक्चर में, तब तक थैंक यू।